हेलो नमस्ते, मैं हूं vgotiyata और आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है टेस्टी कुकिंग थाली में। आज हम बनाएंगे स्वादिष्ट भरवां बैंगन की सब्जी। तो आइए वीडियो करते स्टार्ट। ये हमारे 250 ग्राम बैंगन है। इन सभी को पीस के हमें पेस्ट तैयार करना है और हमारी ये बैंगन को हमें इस तरह से कट करना है। लीजिए, हमने पेस्ट बना के तैयार कर लिया है। और ये हमारे टमाटर, हमें सारे बैंगन को इस तरह से कट करना है। आइए हम जान लेते हैं हमारे और मसाले। 3 से 4 पत्ते हमें तेज पत्ते लेना है और 4 चम्मच हमें धना लेना है। सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन पर क्लिक करें लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। मैंने यहाँ पर 4 चम्मच धना ले लिया है। 1 चम्मच हम लेंगे हल्दी पाउडर, 1 चम्मच हम लेंगे लाल मिर्च पाउडर। मैं यहाँ लाल मिर्च पाउडर 1 चम्मच ले रही हूँ क्योंकि हम सूखी मिर्ची भी इसमें पीस के मिला रहे हैं। और 1 चम्मच हम लेंगे नमक, आप स्वाद अनुसार इसे मिला सकते हैं। और 1 चम्मच हम लेंगे गरम मसाला और 1 चम्मच हम लेंगे मेथी दाना और 1 छोटी चम्मच हम लेंगे राई दाना। जी हमारे 2 चम्मच हमारे राई दाना और मेथी दाना है 1-1 चम्मच। और हमारा मसाला धनिया और टमाटर और जी हमारा पेस्ट। अब हम गैस को ऑन करेंगे। कढ़ाई को हम चढ़ा दिया है। हमारी कढ़ाई हो चुकी है गरम। इसमें हम मिलाएंगे 4 चम्मच तेल। हमें तेल इसमें थोड़ा हमें ज़्यादा लगेगा क्योंकि हमें सारे मसालों को इसमें अच्छे से फ्राई करना है। हमारा तेल गरम हो रहा है, जब तक हम अपने मसालों को, सूखे मसालों को पानी डाल के इसे पेस्ट बना लेते हैं। हमें थोड़ा थोड़ा करके पानी मिलाना है। हमें इसका गाढ़ा पेस्ट रखना है। लीजिए, हमने अपने मसालों को घोल बनाकर रख लिया है। हमारा तेल गरम हो चुका है। इसमें हम मेथी दाना और राई दाना हमने डाल दिया है।
इसमें हमने जो पेस्ट बनाया था हमने इसमें डाल दिया है। अब हमें इसे लगातार चम्मच को चलाते रहना है। यहाँ हम अपने सूखे मसाले का जो हमने पेस्ट बनाया था हम इसमें डाल देंगे। अब हमें यहाँ से गैस को मीडियम कर देना है। जब भी हम मसाले डालते हैं तो हमें गैस को मीडियम कर देना चाहिए, जिसमें हमारे मसाले नीचे लगे ना। अगर हमारे मसाले नीचे लग जाते हैं तो स्वाद में अच्छा नहीं लगता है खाने में। आइए अब हमने गैस को मीडियम कर दिया है। इसे हम लगातार चलाते रहना है। इसमें अब हम मिलाएंगे हमारे टमाटर। इस तरह आप इसे लगातार चलाती रहिए। अब हमें इसे 1 मिनट के लिए हमें ढककर रखना है। हमारा 1 मिनट हो चुका है। अभी भी हमारा मसाला कच्चा है थोड़ा सा। अब हमें इसे लगातार चलाते रहना है और गैस हमें मीडियम ही रखना है। इसमें हम थोड़ा सा पानी मिलाएंगे, थोड़ी सी मात्रा में, जिसमें हमारा मसाला अच्छे से सेट हो जाए, पक सके। अब हमें इसे इस तरह लगातार चलाते रहना है। अब 1 मिनट के लिए हम फिर से इसे ढककर रखेंगे। हमारा 1 मिनट हो चुका है और हमारा मसाला पककर है तैयार। इसमें अब हम हरा धनिया मिलाएंगे। हमारा मसाला बनकर है तैयार। अब हम भट्टे को फ्राई करेंगे। लीजिए, हमारा मसाला बनकर है तैयार। कढ़ाई को मैंने चढ़ा दिया है। इसमें मैंने तेल गर्म हो चुका है हमारा। हम भट्टे को फ्राई करना है। भटा यानी हमारे बैंगन, हमें इसे थोड़ा सा ही फ्राई करना है, बाकी हम अपने मसाले में से पकाएंगे। आप चाहे तो इसे फ्राई करके बना सकते हैं बैंगन को, और आप चाहे बिना फ्राई करके भी बना सकते हैं। हम दोनों प्रकार से इसे बना सकते हैं हमारे भरवा बैंगन को। लीजिए, हमारे बैंगन फ्राई हो चुके हैं। अब हमें इसे मसाले से में भरना है। इस तरह से हमें सारे बैंगन को मसाला भरना है। अब मैंने कढ़ाई को चढ़ा दिया है और हमारा तेल भी गर्म हो चुका है। हम यहाँ 1 चम्मच तेल ले रहे हैं। हमारा तेल गर्म हो चुका है। इसमें हम सबसे पहले डालेंगे हमारे तेज पत्ते।
3 से 4 कली लहसुन की। और अब हमें हमारे बैंगन को इस तरह इसमें डालना है। हमारा बैंगन, हमारे मसाले हम इसमें इस तरह डाल देंगे और उसे धीरे धीरे इस तरह चलाएंगे। अब 1 मिनट के लिए हमें ढककर रखना है। हमारा 1 मिनट हो चुका है। हमें इसे धीरे धीरे चलाना है जिसमें हमारा मसाला निकले ना। और जो मसाला हमारा बचा था हमने इसमें 1 कप पानी मिला दिया है। जो हमारे फ्राई वाला जो मसाला बचता है इसमें हमने 1 कप पानी मिला दिया है। हमें अब थोड़ा थोड़ा करके इसमें डालना है जिसमें हमारे मसाले आसानी से पक सकें। हम इसमें ज़्यादा तेल नहीं मिला रहे हैं। अब हमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसे पकाना है। जो हमारे मसाले बच जाते हैं हमने उसी में इसमें 1 कप पानी मिला दिया। अब इस बात को याद रखना है हमें और हमें थोड़ा थोड़ा करके इसमें मिलाना है। 1 कप पानी लेना है। लीजिए, मैंने 1 कप पानी लिया था, इसमें हमने मिला दिया है। हमें 1 मिनट तक इसे चलाते रहना है। लीजिए, हमारी सब्जी बनकर है तैयार। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए दोस्तों को। मेरा न्यू चैनल है tasty cooking thali. Thank you, धन्यवाद।